मुहर लग पाई है जी ए मीर क्या कुछ कहा रहे हैं सरा वो सुन ले तो आई नी आप सब जानते हो कि प्राइमिनिस्ट साफ ने अफर लॉंग टाइम मैं कहूंगा पहली बात इस तरह का पुलिटिकल आउट रीच का एक प्रोग्राम हाद में लिया है जिसके तरह आई पार् और सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी ने उसको एप्रीशीट किया है कि यही तरीका है डेश चलाने का उन असले हल करने का इसलिए कॉंग्रेस पार्टी की 3-member delegation उसमें पार्टिपेट करें है चलिए तो फिलाल आपने देखा कि किस तरह से गुलाम मीर जो हैं वो बातचित करते फिर नजर आ रहे थे यानि Congress Party की तरफ से अपनी बात को सामने रखने की कोशिश की गई PDP की तरफ से बात्चित रखने की कोशिश की गई National Conference की तरफ से और जाहिर तरीके से CPIMM के नेता भी वहाँ पर मौजूद थे और अट्रा जो जिस तरह से बात करने की कोशिश की जा रही थी ये देखने वाली बात है लेकिन एहन सवाल यहां पर यह है कि अब मोहर किस तरह से लगेगी क्योंकि आप जब जमू कश्मीर के अंदर थे वहाँ पर जो बयान बाजी की गई उस पर कितनी बात अंदर जाकर हुई है ये देखने वाली बात है